यह है बृंदाबन के राधा कुंड। कहते हैं जिनको बच्चा नहीं होता, अगर वो पति पत्नी कृष्णाष्टमी की रात को, आधे रात को दोनों साथ में मिलकर उधर जाके स्नान करते हैं, उनको संतान प्राप्ति हो जाता है। जब कंस ने कृष्ण को वध करने के लिए, मारने के लिए अरिष्टासुर को भेजा था, तब अरिष्टासुर ने बछड़ा के रूप में जाके कृष्ण के गाय के अंदर घुस गया था। लेकिन भगवान कृष्ण ने उनको पहचान लिए थे, उसको पकड़ लिया और उसको पटक पटक के नीचे मार दिए। उसके बाद जब वो राधे के पास गए, राधे बोले आपको गोहत्या का पाप लग गया है, आपने गोहत्या किया है, इसलिए आप हमको नहीं छू सकते क्योंकि हमको भी पाप लग जाएगा। आपको सारे संसार में जितना तीर्थ है उधर जाके आपको स्नान करके आपका पाप का प्रायश्चित करना पड़ेगा, आपका पाप को धुलना पड़ेगा, उसके बाद आना पड़ेगा। भगवान कृष्ण बोले वो तो गाय नहीं था, वो तो एक असुर था। राधा बोले बस आपको जाना ही पड़ेगा और ये करना पड़ेगा, उससे पहले आप हमारे पास नहीं आ सकते। उसके बाद कृष्ण ने क्या किए, नारद महर्षि के पास गए, जाके ये जो पाप कैसे धोए गए उसका सॉल्यूशन वो पूछने लगे। नारद महर्षि ने बोले आप एक काम कीजिए, जितना तीर्थ है उनको आप जल के रूप में आवाहन कर लीजिए, एक जगह पर रख के सारे जल को आप स्नान कर लीजिए। उसके बाद कृष्ण ने क्या किया, अपने एड़ियों से एक छोटा सा कुंड बनाए। उसके बाद सारे तीर्थ को वो जल के रूप में आवाहन किया, सारे जल आके इधर एकत्रित हुए। उसके बाद वो उधर स्नान किए। उसके बाद जब देखे राधे के सखी ने, वो सोचे क्यों ना हमारे राधे के लिए भी हम एक कुंड बनाए उसके पास में, उसके बाजू में। राधे और उसके सारे सखी ने मिलके, गोपी ने मिलके अपनी कंगन से हाथ की कंगन उतर के एक छोटा सा कुंड उधर बनाए। कुंड तो बन गया लेकिन उधर पानी नहीं था। ये देख के कृष्ण का जो सखा थे सब लोग हंसने लगे, उसमें पानी नहीं है। कृष्ण बोले आप चिंता मत कीजिए, आप हमारे कुंड से पानी ले लीजिए। लेकिन गोपियों ने साफ साफ मना कर दिया, अगर आप अभी आप श्याम के कुंड से पानी देंगे, सारी ज़िंदगी आपको, आप हमको यही ताना मारेंगे कि आपने श्याम के कुंड से पानी लिया। ये सोच के वो लोग क्या किए, वो मटका लेके चले गए सब लोग मानसी गंगा से पानी लाने के लिए। ये देख के भगवान कृष्ण ने सारे तीर्थियों को बुलाए, बोले जाके आप राधा को मनाइए और उन उनको बोलकर आप सारे तीर्थ का जल एक उनकी कुंड पर छोड़ दीजिए। उसके बाद राधा के पास सारे तीर्थ ने जाके उनको अपने बोले माता अपने चरण में आप आप हमको सेवा करने का मौका दीजिए, हम चाहते हैं हम सारे जल आपकी कुंड में छोड़ेंगे। उसके बाद वो परमिशन दिए थे। उसी दिन से ये जो राधा का कुंड है वो फेमस हो गया। भगवान कृष्ण ने उनको आशीर्वाद दिए थे राधे को।